नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह सेशन रहेगा 24 अक्टूबर 2023 India Current Affairs का। इस सेशन में जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न साथियों India Current Affairs से बन रहे हैं उन पर मैं आपके साथ चर्चा करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, उनकी भी जानकारी मैं आपके साथ साझा करूंगा। और साथ में साथियों अंत में पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो General Science के भी देखेंगे। तो साथियों इस सेशन में आपको Current Affairs भी मिलेगा इंडिया का और साथ में General Science के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी मिलेंगे। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आए तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। तो साथियों शुरुआत करते हैं 24 अक्टूबर 2023 India Current Affairs के सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के उप कार्यालय का उद्घाटन कहां किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईटानगर में। आपसे पूछा है भारतीय रिजर्व बैंक के उप कार्यालय का उद्घाटन कहां किया गया है हाल ही में? तो आंसर होगा ईटानगर में। कहां किया गया है? तो आंसर हो गया ईटानगर में। अब ये उद्घाटन किया गया है कार्यालय का ईटानगर में। अब आपसे प्रश्न पूछेगा किसके द्वारा किया गया है, वो भी अपने को पता होना चाहिए। तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर हैं डॉक्टर माइकल, जो वर्तमान में देवव्रत पात्रा। कौन है? माइकल देवव्रत पात्रा जी हैं, उनके द्वारा है जो साथियों इसका उद्घाटन है किया गया है। इस क्वेश्चन से प्रश्न दो बन सकते हैं। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के उप कार्यालय का उद्घाटन ईटानगर में किया गया था, किसने किया? तो आंसर होगा डिप्टी गवर्नर वर्तमान में है <coughs> डॉक्टर माइकल देवव्रत पात्रा के द्वारा किया गया। कहां किया गया? तो ईटानगर में किया गया। अब बात आई है आरबीआई की, तो आरबीआई के आरबीआई की स्थापना आपसे पूछे कब की गई थी? तो 1 अप्रैल 1935 को है जो आरबीआई की स्थापना की गई थी। तीनों महत्वपूर्ण फैक्ट थे, किसके द्वारा किया गया? डॉक्टर माइकल देवव्रत पात्रा के द्वारा किया गया। कहां किया गया? ईटानगर में किया गया। और आरबीआई की स्थापना कब की गई? 1 अप्रैल 1935 में की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। तो साथियों वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर जनरल कौन है, गवर्नर कौन है, उसका आंसर है जो आपको बताना है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आपसे पूछा है अपतटीय जहाज से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन को सफलतापूर्वक लॉन्च करने वाला जापान है जो कौन सा देश है बना है? तो आंसर होगा प्रथम देश है बना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट क्यों है साथियों? जो भी अगर कोई चीज विश्व में प्रथम होती है या देश में प्रथम होती है या राज्य स्तर पर प्रथम होती है तो वहां से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। आपसे पूछा है अपतटीय जहाज से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन को सफलतापूर्वक लॉन्च करने वाला जापान कौन सा देश बना है? तो प्रथम बना है। आपसे पूछ सकता है ऐसा भी कौन सा देश प्रथम बना है, तो आंसर होगा जापान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। अब साथियों बात आई है अपतटीय जहाज, तो ये क्या होता है अपतटीय जहाज? यह जहाज विशेष रूप से खुले समुद्र में तेल की खोज का कार्य करता है। यानी जो अपतटीय जहाज़ होते हैं, उनका कार्य क्या होता है? तो उनका कार्य होता है विशेष रूप से जो समुद्र होता है, उसमें ये तेल की खोज का कार्य करते हैं। समुद्र में तेल की खोज का कार्य करते हैं। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपको कि अपतटीय जो जहाज़ होते हैं, इनका कार्य क्या होता है? ये विशेष रूप से साथियों खुले समुद्र में तेल की खोज का कार्य करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, हाल ही में भूवैज्ञानिकों ने कहां पर मूँगा चट्टानों के जीवाश्म का पता लगाया है? आपसे पूछा है भूवैज्ञानिकों ने कहां पर मूँगा चट्टानों के जीवाश्म का पता लगाया है? तो आंसर होगा लद्दाख में। कहां पर लगाया है? लद्दाख में लगाया है। किसने? भूवैज्ञानिकों ने जो मूँगा चट्टान है उसका पता लगाया है। जो पूर्वी लद्दाख है साथियों, वहाँ पर इसकी खोजें भूवैज्ञानिकों के द्वारा की गई, यानी पूर्वी लद्दाख का जो क्षेत्र है वहाँ पर इस चट्टान की खोजें की गई है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई बताई जा रही है करीब अठारह हजार फीट। ये भी अपने को पता होना चाहिए। समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? अठारह हजार फीट बताई जा रही है। ये भी अपने को पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हाल ही में दुर्गा भारत सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, पूछा जा सकता है। आपसे पूछा है दुर्गा भारत सम्मान से किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर है अजय चक्रवर्ती को। किसको सम्मानित किया गया, तो आंसर होना चाहिए अजय चक्रवर्ती को सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, दुर्गा भारत सम्मान से किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा अजय चक्रवर्ती को किया गया। इसके अलावा साथियों केंद्रीय विश्वविद्यालय विश्व भारती व Garden Reach Ship Builders and Engineers व भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी इसरो को भी सम्मानित किया गया। यानी टोटल चार कौन कौन से हो गए, एक तो हो गया अजय चक्रवर्ती जी हो गए, और इसके अलावा केंद्रीय विश्वविद्यालय विश्व भारती, और तीसरा हो गया Garden Reach Ship Builders and Engineers, और चौथा हो गया भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र को है जो दुर्गा भारत सम्मान से सम्मानित किया गया। अब किसके द्वारा किया गया ये भी इंपॉर्टेंट है। तो पश्चिम बंगाल में अवार्ड दिए गए थे, तो पश्चिम बंगाल के जो वर्तमान में राज्यपाल हैं सीवी आनंद, कौन है? सीवी आनंद के द्वारा जो सम्मानित किया गया, ये भी अपने को पता होना चाहिए। यानी पश्चिम बंगाल के जो वर्तमान में राज्यपाल हैं उनके द्वारा कौन है? सीवी आनंद है, उनके द्वारा है जो अजय चक्रवर्ती और केंद्रीय विश्वविद्यालय विश्व भारती व Garden Reach Ship Builders and Engineers व भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र को है जो वीर, माफ कीजिए, उनको दुर्गा भारत सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, पूछा जा सकता है।
आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? आपसे पूछा है विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन है जो 2023 से कहाँ आयोजित हुआ? तो आंसर होगा बर्लिन में इसका आयोजन किया गया था। कहाँ पर आयोजित हुआ था? बर्लिन में इसका आयोजन किया गया था। कब किया गया था? तो 15 से 17 अक्टूबर को इसका आयोजन किया गया था। कब किया गया था? 15 से 17 अक्टूबर को इसका आयोजन किया गया था। कब? 15 से 17 अक्टूबर को विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? बर्लिन में किया गया। कब किया गया? 15 से 17 अक्टूबर के बीच में किया गया था। और इसकी आयोजन किया गया था वैश्विक स्वास्थ्य कार्रवाई के लिए परिभाषित वर्ष के आधार पर, यानी इसके लिए जो आयोजन किया गया था वैश्विक स्वास्थ्य कार्रवाई के लिए परिभाषित वर्ष के आधार पर इसका आयोजन किया गया था। यानी वैश्विक स्वास्थ्य कार्रवाई के लिए परिभाषित वर्ष के आधार पर इसका आयोजन है जो किया गया था, बर्लिन में किया गया था, 15 से लेकर 17 अक्टूबर के बीच में किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी को रोकने के लिए गूगल ने कौन सा प्रोग्राम है लॉन्च किया है, पूछा जा सकता है। आजकल साथियों सोशल मीडिया से जो धोखाधड़ी बढ़ चुकी है उसको रोकने के लिए गूगल ने कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया है, ये आपसे पूछा है। यानी ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी को रोकने के लिए गूगल के द्वारा कौन सा प्रोग्राम है लॉन्च किया गया है, तो आंसर होगा डीजी कवच प्रोग्राम है जो गूगल के द्वारा शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। आपको ही पता है सोशल मीडिया के माध्यम से कितनी धोखाधड़ी की जाती है, उसको रोकने के लिए गूगल के द्वारा है जो डीजी कवच प्रोग्राम है जो शुरू किया गया है। अब इसका उद्देश्य पूछे तो इसका उद्देश्य क्या है कि वित्तीय धोखाधड़ी है उसको रोकना ही इसका प्रमुख उद्देश्य रहेगा। आपसे पूछेगा सीधा का सीधा डीजी कवच प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया, तो आंसर होना चाहिए आपका गूगल के द्वारा शुरू किया गया। इसका संबंध किससे है, तो ऑनलाइन जो वित्तीय धोखाधड़ी है उसको कम करने से इसका संबंध रहेगा। यानी ऑनलाइन जो वित्तीय धोखाधड़ी होती है उसको कम करने में इसका सहयोग रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि हाल ही में अरब सागर में आए चक्रवात तेज का नामकरण किस देश ने किया, तो आंसर होगा भारत के द्वारा किया गया। यानी जो अरब सागर में चक्रवात आया था उसका नामकरण जो तेज है वो किस देश के द्वारा किया गया, तो आंसर होगा भारत के द्वारा है जो इसका नामकरण किया गया था। ये भी अपने को पता होना चाहिए। यानी अरब सागर में आए चक्रवात आया था उसका नाम है करण जो तेज है वो किस देश ने दिया, तो आंसर होगा भारत के द्वारा इसका नाम दिया गया। इसके अलावा जो बंगाल की खाड़ी में बना था चक्रवात हामून, उसको नाम किसने दिया था? ईरान के द्वारा इसको नाम दिया गया था। ये भी अपने को पता होना चाहिए किसके द्वारा नाम दिया गया था। तो आंसर है ईरान के द्वारा इसको नाम दिया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, मिशन महिला सारथी का शुभारंभ किस राज्य में हुआ? आपसे पूछा है मिशन महिला सारथी का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो आंसर है उत्तर प्रदेश में हुआ। कहाँ पर हुआ? उत्तर प्रदेश में हुआ। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में हुआ। किसके द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी? तो योगी आदित्यनाथ जी जो मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। मुख्यमंत्री जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी यू उत्तर प्रदेश में मिशन महिला सारथी में। इसमें क्या है कि जो बसें हैं शुरू की गई है सरकार की, उसमें साथियों जो कनेक्टर है वह भी महिला होगी और जो ड्राइवर है वह भी महिला होगी। दोनों ही ड्राइवर व कनेक्टर हैं जो दोनों ही महिला होगी। और इसकी शुरुआत है जो उत्तर प्रदेश में की गई है, किस नाम से? मिशन महिला सारथी के। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, हाल ही में श्रद्धांजलि फ्लाई ओवर का उद्घाटन है जो किसे राज्य में किया गया? तो आंसर है असम में किया गया। हाल ही में श्रद्धांजलि फ्लाई ओवर का उद्घाटन है किस राज्य में किया गया? तो आंसर होगा असम में किया गया। और किसके द्वारा किया गया? तो मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा किया गया था इसका उद्घाटन। इस पर जो बजट है वो इंपॉर्टेंट है, 316 करोड़ का साथियों बजट है, 316 करोड़ रुपए का इस पर बजट आया था। इसकी लंबाई याद रखना, इसकी लंबाई पूछी जा सकती है। तो आंसर है 2.28 किलोमीटर, यानी 2.28 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इस पर जो बजट है वह इंपॉर्टेंट रहेगा, वो था 316 करोड़, इसकी लंबाई 2.28 किलोमीटर है। और इसका उद्घाटन किसने किया? हेमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा किया गया। नाम क्या है इसका? श्रद्धांजलि फ्लाई ओवर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? असम में किया गया। किसके द्वारा किया गया? वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा जी के द्वारा किया गया। इस पर जो बजट है वो 316 करोड़ का था। इसकी लंबाई जो मोस्ट इंपोर्टेंट है पूछी जा सकती है, 2.28 किलोमीटर है। आगे बढ़ेंगे, आगे है हाल ही में किसने प्रोजेक्ट उद्भव को लॉन्च किया? तो आंसर होगा राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में किसने प्रोजेक्ट उद्भव को लॉन्च किया गया? तो आंसर है राजनाथ सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? प्राचीन जो हमारे पास ज्ञान है उसका उपयोग सैन्य सेना की शक्ति को बढ़ाने के लिए करना इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। प्रोजेक्ट उद्भव को लॉन्च किसके द्वारा किया गया है? तो आंसर होगा राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया। इसका कार्य क्या है कि जो हमारे पास पुराने ग्रंथ है उनमें जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है, सेना को किस प्रकार से मजबूत किया जाए, किस प्रकार कूटनीति से काम लिया जाए, वो सब का ज्ञान है जो सेना को प्रोवाइड कराना यानी सेना को मजबूत करना इसका उद्देश्य रहेगा। तो साथियों ये थे India Current Affairs से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन, वो मैंने आपके साथ शेयर किए। अब जो पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों General Science के, वो काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। ये सभी क्वेश्चन साथियों एनसीईआरटी की बुकों में से तैयार किए जाते हैं और ये सभी उन प्रतियोगिता परीक्षा में उपयोगी रहेंगे जिनमें General Science से पूछी जाती है। तो साथियों देखते हैं, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है General Science का, कोल के आसवान से आसवान आसवन से प्राप्त अमोनिया द्रव किस काम में आता है? यानी कोल के आसवन से प्राप्त अमोनिया जो द्रव होता है वो किस काम में आता है? तो आंसर है कीटनाशक बनाने में। इंपॉर्टेंट है शायद साथियों, ये रीट में क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है। आपसे पूछा है कोल के आसवन से प्राप्त अमोनिया द्रव किस काम में आता है? तो आंसर है कीटनाशक बनाने में काम में आता है। आगे है उष्मा संचरण की कौन सी विधि में मध्य माध्यम माध्यम की आवश्यकता नहीं होती? तो आंसर है विकिरण। उष्मा संचरण की कौन सी विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती? तो आंसर होगा विकिरण जो विधि होती है उसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। साथियों ये जो क्वेश्चन है कोल के आसवन से प्राप्त अमोनिया द्रव किस काम में आता है? कीटनाशक बनाने में आता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है समुद्री जल से साधारण नमक बनाने के प्रक्रम में प्रयुक्त एक पद है, तो आंसर होगा वाष्पन। आपसे पूछा है समुद्री जल से साधारण नमक बनाने में प्रयुक्त एक पद है, तो आंसर होगा वाष्पन की प्रक्रिया इसमें की जाती है। कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा चुका है साथियों ये क्वेश्चन। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है उष्मा प्रवेगिक का दूसरा नियम परिभाषित करता है, तो आंसर है एंट्रोपी। मोस्ट इंपोर्टेंट लगाना साथियों इस क्वेश्चन के। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में जहां General Science पूछी जाती है उस प्रतियोगिता परीक्षा में आपको यह क्वेश्चन छपा हुआ मिल सकता है। आंसर रहेगा एंट्रोपी। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है अधिशोषण की डेल्टा एच है जो सदैव होती है, तो आंसर होगा ऋणात्मक। क्या होती है? सदैव ऋणात्मक होती है। अधिशोषण की जो डेल्टा एच है वो सदैव होगी, तो आंसर होगा ऋणात्मक होती है। पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन साथियों, ये जो पांचवा क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है और जो चौथा क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा और जो पहला क्वेश्चन है ये तो पूछा ही जा चुका है। तो साथियों इस सेशन में मैंने आपके साथ India Current Affairs के महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन शेयर किए और उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य थे उनकी भी जानकारी साझा की। इसके अलावा पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन General Science के भी शेयर किए। मेरा प्रयास रहा कि मैं आपको Current Affairs के इस सेशन में General Science से भी अपडेट कर दूं। मेरे द्वारा किया गया यह प्रयास आपको पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। इसे अपने दोस्तों में भी शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।